जय जिनंद्रा जय भोलेनाथ दोस्तों नौ बच के 37 मिनट हो गई है राद की नौ बच के 37 37 मिनट नाइट 937 पीम एंड टुड़े इट्स 27 अप्रेल 2021 एंड इट्स टूस्डे मंगलवार का दिन आज और आज का टॉपिक बहुत ही मज़ेदार है देखके थोड़ी सी हसी भी आ सकती है तो थोड़ा सा हसी पर कंट्रोल रखेगा निफ्टी अब की बार 14,000 निफ्टी 14,000 अब की बार 14,000 क्या पागल हो गया तो चलिए इसके बारे में चर्चा करेंगे लेकिन सबसे पहले हम डिस्क्लेमर सेक्शन देख लेंगे उसके बाद हम इसके बारे में डीटेल में बात करेंगे तो हमारा डिस्क्लेमर भाई कहां गया वई इसको पहले आप लोग देख लिए इसको पढ़ना नहीं वारी है मेंडेटरी है मेरे हर वीडियो के डेस्क्रिप्शन बॉक्स में बिलो दे टाइटल बॉक्स रहता है अब मैं जो सिर्षक लाए हूँ अब निफ्टी अपकी बार 14,000 ऐसा क्यों बोलाँ तो मैं थोड़ा सा आपको चार्ट पर ध्यान दिलाऊंगा और अपना लॉजिक डालना चाहूंगा कि निफ्टी क्यों 14,000 आएगा वो भी 5 मही तक मेरा टार्गेट है जो कि आप लोग ने पहले का वीडियो देख लिया होगा आज का 5 मही तक जबकि निफ्टी दो तीन दिन से अच्छा बढ़ रहा है और आज की क्लोजिंग निफ्टी की 14,600 त्रेपन 14,653 पे आज क्लोज हुआ है बहुत बड़ी क्लोजिंग है और इसके अलाब बैंक निफ्टी की बहुत बड़ी क्लोजिंग है बद्टीस 735 ऐसा लग रहा कि सार है लेकिन यह रियल रेली है या फेक वही हम चर्चा करेंगे और यह पंद्रह आजार जाने वाला है या 14,000 अने वाला है यह भी हम डीटेल में बात करेंगे तो सबसे पहले में चार्ट पे जाता हूं निफ्टी का डेली चार्ट जो कि मैंने आपके सामने एक साल के डाटा इसमें लिया है मैंने तो एक ट्रेल लाइन ड्रो करता हूं तो वह भी 14,000 की तरफ ही जा रही है और उपर इसका 14,800 एक बड़ा रेस्टेंस है जो कि मुझे नहीं लगता है तूटेगा ठीक है अभी 14,800 मेरे लिए अगर मैंने कि अगरा दिया है तो 14,800 के ऊपर अगर निफ्टी स्पॉट निकल जाए और क्लोज कर दे तो मेरा पूरा व्यू फेल हो जाएगा और कल की क्लोजिंग तो इसको 617 के नीचे देनी चाहिए आज 653 का दिया है कोई डाउट नहीं अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं कि यह 14,000 आ आज भी आज मंगलवारा और कल बुद्वार रहागा आपको तुमोरो वेनेस डे लेकिन पिछले वेनेस डे हमारी छुट्टी थी और उस दिन विदेशी मार्केट में सिंगापूर मार्केट में एस जेक्स ने आपको 14,000 हजार सोला का लो मार्के दिखाया 14,016 का लो बना है एस जेक्स निफ्टी ने बुद्वार के दिन पिछले बुद्वार को जब हमारी छुट्टी थी 21 तारिक थी मुझे जहां तक याद है हमारी छुट्टी थी उस दिन राम नम्वी की ठीक है तो उस दिन का ट्रेड हमारे यहां तो इफेक्ट हुआ ही नहीं जो 14,016 आया पहले या ओन और विफोर फिफ्ट में इट विल कब 42 जबकी अगर मैं देखू तो पिछले दो तीन दिन से निफ्टी बहुत अच्छी दोड़ मार आप देखो इस दिन के बाद 20 तारिक को जब निफ्टी 296 का क्लोजिंग हुआ था उसके बाद बुद्वार को हमारी छुट्टी थी वहां 24,016 का लोग बनाया था एस्जेक्स ने लेकिन हमको अगले दिन का लोग क्या मिला 14 151 यानि कि एस्जेक्स का जो लोग था हमको देखने के लि जो कि यह यह अकेला सक्स में था जिस दिन उस दिन बुलने आला कि पॉजिटिव क्लोजिंग होगी यह सब को याद है बहुत एडवांस है मैंने बुला था और आप देखो 151 से 1,2,3,4 अज चौता ट्रेडिंग डे था 151 का लोग था वहां से हम 667 तक पहुंच गये और 800 तक भी पहुंच जाए 7 कितना रही है एक्जेक्टली देखता हूं 765 तक भी पहुंच जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है 765 770 से उपर इसके जाना मुझे लगबग इंपोसीबल लगता है लगबग इंपोसीबल और वहां से इसको यहां आना ही पड़ेगा इसको टेस्क धीक है और ऐसे में होती है सिंपल मुविंग तुम्हारे एक्सपानेशल यह डिफेरेंस बेटून सिंपल और एक्सपोनेशल क्या होता है simple में just आप जितने दिन की average आपको देखनी है उतने दिन की nifty की closing price को note कर लिजे उन सब को add करके divided by same number of days कर दीजे तो आपको simple moving average जाएगा लेकिन when it comes to exponential moving average it gives more weightage to the current data only difference is it gives more weightage to the current data जैसे current में अगर निप्टी downtrend में है तो यह में हमेशा कम आईगे अगर आप 10 दिन की यह में और 10 दिन की SME को देखो तो 10 दिन की SME की value उपर आएगी क्योंकि वह तो simply closing को लेता है और यह current data को current trend को भी include करता है ठीक है अब आज इसमें 10 20 सब की value वने डाल रखी है 20 का color यह है 10 का तो 20 की value आप देख सकते हो 10 से उपर आज की rate में जबकि हम पिछले चार दिन में 156 से कितना आ गए 600 667 151 से 667 आगे पिछले चार दिन में फिर भी आज भी 20 की value 20 EMA की value 10 EMA से बहुत जाद है क्योंकि कि 20 EMA की आज की value 576 14 576 और 10 की 511 तो यह पहला एक week signal की चार दिन की बड़ी रेली होने के बावजूद 500 पॉंट चर्णने के बावजूद 20 EMA और 10 EMA में डेली वाले चार्ट में भी बहुत बड़ा फरक चल रहा है और उस से भी सोने पर सुवागा क्या है 20 वाली से भी 50 उपर है जो कि उल्टा होना चीए था 50 वाली से 20 20 को उपर होना था और 20 वाली से 10 को उपर होना था तब मैं बोलता कि 15,000 भी जाएगा लेकिन यहां खेल उल्टा है और यह तीनो जो एवरेज है 100 दोसों की मैं बात निकर रहा हूं 100 दोसों काफी नीचे की एवरेज है 14 लेकिन पचास अगर 20 से उपर आ गई और 20 10 से उपर आ गई तो कहीं न कहीं बाजी अभी भी पूरी तरह बीर्स की गिरफ में है न कि बूल्स की जब तक यह 10 की वैल्यू 20 से उपर नहीं होगी और 20 की वैल्यू 50 से उपर नहीं होगी तब तक मार्केट तेजी का नहीं है यह मेरी बात आप लोग गाठ बानते हैं पहला पॉइंट दूसरा पॉइंट आप देखो 10 20 और 50 डेस की यह में की जो मुह है वह फॉलिंग तरफ है कि वालिंग प्लाइं से टैनुए म हैं तवइंटी यह में हैं एंटी यह मैं हैं फुटिया मैं आद फॉलिंग जब्की 100 और 200 यह मैं हार राइजिंग मैं थोड़ा सा इसको आपको पर यह अप्र हैज़ को क्लीर कर के दिखा दूँ अब आप देखो यह 10 20 और 50 50 यह तीनों फॉलिंग साइड में जबकि यह दोनों राइजिंग यह स्टेबल है 100 और 200 तो यानि की मीडियम टम में निफ्टी बहुत स्टॉंग है मीडियम टम मतलब आने वाले दो तीन महिने में इसकी बड़ी तेजी आने की सम्भावना ग्यारेंटीड है लेकिन वेरी शॉट टम में अभी निफ्टी काफी वीग है यानि कि आने वाले हपते बर के लिए या दस दिन के लिए निफ्टी अभी भी वीग है यह सिस्गनल आपको 1020 50 दे रहे हैं तयोंकि 20 की वेल्यू 50 से उपर होने चीह जब कि 50 की वैली त्विद्यू से उपर है और टैन की वेल्यू 20 से उपर होने चीह लेकिन 20 की वैल्यू 10 से उपर है यानि कि actually यह होना चीह 50 10 सबसे उपर होनी चीह 20 10 से थोड़ी नीचे होनी चीह और 50 20 से नीचे होनी चीह लेकिन है क्या 50 सबसे उपर है 50 से नीचे 20 है यानिचे 10 है कि तेजी का मॉर्किट होता है। शॉट टम में अगर तेजी देखना आपको तो टेन के वेल्यू 20 से ऊपर होनी चीह है और 20 के वेल्यू 50 से उपर märet के 50 के वेल्यू healthy से उपर है और 20 की वेल्यू 10 से उपर है तो यह बड़ी मंदी का कन्फोर्मेशन दे रहा है यह आपको दाने डाले जा रहे है और यह कभी भी एनी मोमेंट दा निफ्टी विल टेक यू टन और नीचे आ जाएगा अल्मोस्ट मैं तो यह तेजी सस्टेनेबल नहीं है एट एनी कॉस्ट जब तक की इनका मूर कम से कम 20 भी अगर 50 से उपर आ जाए तो मैं थोड़ा सा स्ट्रॉंग मानूँगा और फिर जिस दिन 10 20 से उपर आज़े तो बहुत स्ट्रॉंग हो जाए तो अभी यह हालात नहीं है पहली बात अब आज थोड़े से इंडिकेटर्स पर भी मैं दिकालता हूं आरे से ओल ठीक है 51 पर बहुत स्ट्रॉंग होता अबाओ 50 रहना अच्छी बात होती है लेकिन अभी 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 अबाओ 50 है लेकिन आप ADX को देखो ADX की वेल्यू आज 24.48 है और इस समय भी रेड लाइन जो है मतलब डि निगेटिव लाइन जो है उसकी वेल्यू डि पोजिटिव लाइन से ज्यादा है तो यह अपने आप में बोलना अभी भी ट्रेंड येर के फेवर में ADX की वेल्यू 20 से उपर होनी चीए तब वो ट्रेंड बताने काबिल होता है तो इसकी वेल बेल्यू बेल्यू निगेटिव लाइन से उपर है तो ट्रेंड पोजिटिव था यहाँ देहिए डिए निगेटिव लाइन की वेल्यू 27.97 और बोजिटिव लाइन की यानि कि अभी भी ट्रेंड बियर के फेवर में है थीक है तीसरा पॉइंट स्टॉक एस्तिक 15 दिन की के लेता हूं मैं 15 पीरेट्स के लेता हूं हाला कि पूरा वर्ल 14 पीरेट्स लेता है यह मेरे अपने कुछ रिसर्च है ठीक है उसकी वेल्यू 41.04 जो की कोई तेजी का सिगनल नहीं होता जब तक यह बॉफ 50 नहीं रहे इसमें स्ट्रेंथ मैं मानता नहीं हो ठीक है तीन फेक्टर आपको गिना है सिर्फ आरसाई डेली वाली थोड़ी से 50 के उपर आगे जटका एक दिन आता है यह वापस पचास से नीची आ जाएगी आप देखो अभी अभी 50 के उपर आई आप देख सकते हो इतने दिन नीची ही थी ठ ठीक है यह एक पॉजिटिव पॉइंट है रसाई का ठीक है तो यह सारे फेक्टर मुझे बोलते हैं डैम कंफॉर्म कि पांस तरिक तक ही चोधा जारा जाएगा फिर भी मार्केट इस अल्वेस सूपीरियर मैं अपना कंफिडेंस इसले दिखाता हूं ताकि मेरे व्यूवर आझनल पांस दक हो जाएगा तो यार अगर यह करना होता तो में यूथीय चैनल नहीं खोलता कि मैं कोई तिप सर्विस से खोल देता दस लोगों को अधैं तका ₈ Nah Tu 10 लोकों से जाड़ता और दस लो उसंगे उसके गाली सुन लेता यह धन्यल आयो पieurक्त नहीं दोस्तों की नीचे है यह बता ना तेरे पास सारी चीज नॉलेज है अगर आपको ADX आता है आपको स्टॉक स्टॉक एस दिखाता है आपको MSCD MSCD में भी आप देखिए अभी भी सिग्नल लाइन जो है सिग्नल लाइन की वेल्यू माइनस 81 है जबकि MSCD लाइन की माइनस 82 है तो अभी भी सिग्नल लाइन एक तो निगेटिव टेरिटरी में दोनो MSCD लाइन और सिग्नल लाइन की बिलो जीरो रहने से का मतलब है बिलो जीरो इनकी वेल्यू होने का मतलब है यानि कि इस जीरो के नीचे रहना का मतलब है negative territory और 0 के ऊपर positive territory और negative territory में भी signal line MSD line से ऊपर है तो यह भी एक signal दे रहा कि कोई strength नहीं है इसे लिए except the only indicator RSI has come above 50 which is a good sign for pulse हो अब आज़ाता है इसकी weekly चार्ट weekly члек क्या बोलता है यह बहुत है अब 2 जॉपमार जासकता अब बामरेम राऊनिफ्टी 7 90 के ऊपर नहीं जा सकता है वे अंपने ज सकते हैं और नीचे का तक आ सकता है नीचे यह यहां सकते 960 भी पोसीबल है ठेक है अब यहां पर आप देखिए यहां आपको देखेगा सारी वीकली हमेज है यहां आपको पिक्चर चेंज है डेली वाली में पिक्चर चेंज था यहां आप देखिए दस की वैल्यू चैसो नो है 20 की वैल्यू 272 यानि कि 10 वाली के वैल्यू यहां पर 20 वाली से उपर है यानि कि अगर कोई पोजिशनल खेलता है दो तीन मेने का व्यू है तो निप्टी बहुत स्ट्रोंग है यहां पर देखिए 10 की वैल्यू कितनी आ रही है मैं यहां पर लिपके देता हूं सब आपको 20 वाली की है 20 वाली की कितनी है 14 दो सो बहुततर पचास वाली की है तेरा एक सो एक सट्रोंगे सो वाली की है बारा तीन सो थीस यह विकली ही है मैं इस बोल रहा हूं है है 700 एक वालिप की गए 1 742 है किस बसक्विए यहां पर देखिये हर चोटी एम मैं बढ़ी ईयां से व्याविव से वेल्यूंट है सबसे बढ़ी हीए में कौन सी 200 इस से छोटी कौन सी है 100 ही है 100 की वेल्यव 200 से उपर है के नहीं है 50 100 से उपर स्व दो सो ने अगर कोई चीज में ठीजी होथे लेकिन विकली में तो क्रली हीए विकली क्या होता है विकली होता है दो-terminus मैंने आगर आपकी पोजिशन वो लीavat तो Weekly पर प्रिफर करेई। लेकिन आप Daily में क्य देख रहे हो। चल्ये ये डेली का भी लिख世界 दिखाता हूँ। डेली में ये क्रम उल्टा है डेली में भी मैंलिक देता हूं यहां पर मैंलिकते हूं 10 की वेल्यू 14 511 है यह डेली चार्ट की बात करोंगा 20 की वेल्यू 14 पांसो छेतर है पच्चास की वेल्यू 14 पांसो बांड में है 100 की वेल्यू 14 एक सो नवासी है 200 की वेल्यू ठेरा थीनव सो यहां आपको देखिए 200 से ule सो उपर है यहां तक करम ठीक है 200 से सो उपर है यानि कि सबसे बड़ी या में दोसों की वेल्यू ऊपर है ठीक है मैंने क्या ब्ला हर छोटी या में की वेल्यू बड़ी या में से अगर उपर है वेली उपर हैं तो कि पचास वाली उपर है यहां तक मौश़िस वाली 20 से उपर है यहां 20 sniff पचास से कम है और 20 से भी कम 10 है यानि कि वेरी शॉर्ट टम में निफ्टी गेरंटीड भी है इस तीन पर आप ध्यान दीजे मैं अभी जो बोला हूँ इस त्री ठीक है जो तीन है दस बीस पचास हमको बोल रही है कि मार्केट में दम नहीं है मैंने अपना कोशिस करके आपको समझाना चाहा मेरा सारी राज आपको समझा दिया अब बोले नात के हाथ में और आप सब की दुआउं के हाथ में मुझे पांच तारिक तक ही 14000 के दर और हो जाएंगे ऐसा मुझे बहुत कंफिदेंस है जै जिने अंद्र जै बोले नात जै निए